हेलो एवरीवन, मैं shreyas badiye आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज हम lecture number 7 from ancient history of India discuss करने वाले हैं, जिसमें हम Harappan Culture का सेकेंड पार्ट पढ़ेंगे। जैसे कि हमने सिक्स्थ लेक्चर में ऑलरेडी Harappan Culture की शुरुआत कर दी थी, तो ये थोड़ा टॉपिक बड़ा होने के कारण मैंने इसे तीन पार्ट में बांटा हुआ है। तो ये आपके लिए सेकेंड पार्ट है इस लेक्चर का, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है Harappan Culture ये टॉपिक, तो इसे कॉन्सेंट्रेशन के साथ पढ़िएगा। Remember, perspective can cause two people to look at the same thing and see two totally different things. If you have any doubt, you can ask me on Instagram. This is my Instagram. This is my Facebook page. This is My Telegram channel and this is my YouTube channel. मेरे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। सो, आज हम जो डिस्कशन करने वाले हैं वो पार्ट सेकेंड पार्ट पे करने वाले हैं Harappan Culture का। तो मैं आपको ये बता दूं कि जो टॉपिक्स है Harappan Culture के, उसमें जोग्राफिकल एक्सटेंट और टाउन प्लानिंग जो है ये हम ऑलरेडी पहले वीडियो में कवर कर चुके हैं, और अभी हम इस वीडियो में पढ़ने वाले AGRICULTURE, domestication of animal, technology and craft, trade, political organisation, religious practices, Harappan script, weights and measures, pottery, seals, images, terracotta figurines. इतने सारे टॉपिक आज इस वीडियो में कवर होने वाले हैं। सो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाले हैं, मैक्सिमम क्वेश्चन पूछे जाएंगे इन टॉपिक से, और थर्ड जो वीडियो रहेगा वो यहाँ से आएगा। सो ये थर्ड पार्ट ये बचे हुए इसमें, बाकी आज हम इतनी सारी चीज़ें पढ़ने वाले हैं, जो आगे आएगा पार्ट उसमें ये बची हुई दो चीज़ें यहाँ हम स्टडी करेंगे। सो, मैं आपको फिर से एक बार बता देना चाहता हूँ, आपके लिए रेफरेंस बुक जो है वो एंशिएंट इंडिया old NCERT जो लिखी है rs sharma ji ने, वही होगी। उसी में से ये लेक्चर बनाया गया है और आपको वो जब आप इसके साथ रेफर करोगे तो आप परफेक्ट बन जाओगे, ये मेरी गारंटी है। सो, अब हम स्टडी करने वाले हैं Harappan Culture में से अगला टॉपिक जो कि है AGRICULTURE. सो AGRICULTURE जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट एक टॉपिक है, क्योंकि Harappan Culture के जो लोग थे वो AGRICULTURE को बहुत बड़े एक पैमाने में इसका इस्तेमाल करते थे AGRICULTURE को। तो यहाँ पे हम अगर देखें तो इंडस रीजन जो था वो बहुत ज़्यादा फर्टाइल था एंशिएंट टाइम्स में, यानी यहाँ पे अगर आप देखोगे तो फर्टिलिटी ज़्यादा होने के कारण यहाँ पे बहुत एक ईजी पड़ता था इंसान को, क्योंकि देखिए पानी के आजू बाजू की ही जगह है तो बहुत फर्टाइल लैंड होगी। तो यहाँ पे आप अगर आ, कोई भी AGRICULTURE करते हो, कोई खेती करते हो तो बहुत अच्छे से हो सकती थी, यहाँ पे इंसान जानता था। इसके साथ साथ वहाँ पे वॉल्स बनाई गई थी बर्न ब्रिक्स की AGRICULTURE करते वक्त। फॉर एग्जांपल अगर कोई खेत यहाँ पे बनाया जाता है तो खेत के आजू बाजू यहाँ पे क्या बना देंगे वो, सो यहाँ वॉल बना देंगे। तो वॉल क्यों बनाएंगे बर्न ब्रिक्स के, या फिर खेत नहीं तो पूरे शहर के आजू बाजू यहाँ पे वॉल बनाई जाएगी। तो ये सब क्यों करते थे, वो वॉल्स का इस्तेमाल क्यों किया जाता था जो बर्न ब्रिक्स से बनते थे, क्योंकि यहाँ पे बाढ़ अगर कभी आ गया उस नदी को तो कोई अफेक्ट ना हो, कोई नुकसान ना हो, इसीलिए यहाँ वॉल्स भी बनाई जाती थी। उसके साथ साथ आपको ये बता दूँ कि यहाँ जो फ्लड्स थे वो हर साल आते ही थे इस नदी को, इंडस को, या फिर जितने भी यहाँ पे देखते हैं अलग-अलग, तो वहाँ पे फ्लड्स जो है वो आते ही रहते थे।
सो यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान रखना इंसान को बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता था कि यहाँ पे ये जो पानी है ये अंदर ना आ जाए। उसके साथ साथ they sowed seed in the flood plains in November. Okay, तो फ्लड प्लेन्स जो है उसमें वो नवंबर में यहाँ पे सीड्स डाल देते थे। तो नवंबर में इसीलिए डालते थे कि नवंबर में क्या होता था कि ये जो फ्लड वाटर है वो रिसीड हो जाता था। तो रिसीडेड हो जाने के कारण क्या होगा कि वो पीछे चले जाता था, तो यहाँ उस वक्त बाढ़ नहीं आती थी, तो ये थोड़ा सा खुला रहता था वो, तो वहाँ पे ये लोग डाल देते थे, वहाँ पे जितने भी बीज है वो बो देते थे। और उसके बाद अगर देखा जाए तो अप्रैल में यहाँ हार्वेस्टिंग चलती थी नेक्स्ट फ्लड आने के पहले, है ना। तो फ्लड आके गया है यानी क्या हो गया, उतने टाइम के लिए वो जगह जो है वहाँ उसको अच्छे से पानी मिल चुका है, तो वहाँ पे डाल देंगे सीड्स और अप्रैल में उसको निकाल लेंगे। और उसके बाद अप्रैल के बाद कभी भी अगली फ्लड आ सकती थी, तो अप्रैल में ये लोग ये काम कर लेते थे हार्वेस्टिंग का। सो बहुत ही एक लॉजिकल यहाँ पे लोग दिखते हैं आपको कि कितना ज़्यादा हर चीज़ को सोच विचार करके यहाँ किया जा रहा है। तो यहाँ अगर हम देखेंगे तो नो हो या और प्लो शेयर यहाँ पे नहीं डिस्कवर हुए किसी भी साइड से, तो हम ये नहीं जानते थे कि इनके पास प्लो ये सब रहते थे या नहीं। ओके, सो प्लो यानी हल आपको पता है, और हल जो होता है ये तो खेती करने के लिए बहुत ज़्यादा यानी इस्तेमाल किया जाता है, तो ये उस वक्त पाया नहीं गया है, तो ये नहीं जानते कि उनके कौन से इक्विपमेंट्स रहते होंगे, बट हो या फिर प्लो यहाँ पे यूज़ हमको डिस्कवर नहीं हुआ है। उसके साथ साथ आपको ये भी बता दूं कि जो फील्ड्स है राजस्थान में उसके ऊपर प्लो किया हुआ दिख रहा है, तो ऐसा दिख रहा है कि वहाँ पे हल चलाए गए, बट हल हमको मिले नहीं है। सो हो सकता है कि होंगे और वो नहीं मिल पाए हमें, या फिर वो कहीं पे ख़राब हो गए या ख़त्म हो गए, या फिर कोई और भी चीज़ से प्लो करते होंगे, ये चीज़ें हमको अभी पता नहीं चली है। उसके साथ साथ जो फरोज है, फरोज यहाँ पे डिस्कवर हुए कालीबंगन में। फरोज यानी कैसे होता है, तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो एक कुंड होता है, कुंड एक तरह से कुंड होगा, सो पूल जैसा होगा या होल होगा। वो जो होल होता है उसमें पानी जो है ये इकट्ठा किया जाता है ताकि यहाँ से क्या कर सके, इस पानी का इस्तेमाल कर सके खेती करने में। ये भी चीज़ें हमें मिली है, तो बहुत लॉजिकल लोग यहाँ पता चलते हैं। ऐसा भी माना जाता है कि ये लोग शायद वुडन प्लो का इस्तेमाल करते थे। अगर प्लो किया हुआ दिख रहा है ज़मीन को तो यह शायद वुडन प्लो का इस्तेमाल करते थे, बट ये भी पता नहीं चल रहा है कि उसको इंसान खींचता था या फिर इंसान के द्वारा किया जाता था प्लोइंग, या फिर बैल के द्वारा या ऑक्स के द्वारा किया जाता था। ये हमें यहाँ पे कुछ भी एविडेंस नहीं मिले। तो ये एक चीज़ आपको पता चल चुकी है कि वुडन प्लोशेयर यहाँ यूज़ करते होंगे शायद। उसके साथ साथ स्टोन सिकल्स जो थे उसका इस्तेमाल करते थे वो हार्वेस्टिंग के लिए, ऐसा भी पता चलता है क्योंकि कुछ स्टोन सिकल्स यहाँ पे हमको मिलते। और जो हड़प्पन विलेजेस थे वो ज़्यादातर फ्लड प्लेन्स में ही थे सिचुएटेड। अब देखते हैं कि पूरे नदी के किनारे अगर harappan culture बसा हुआ है सो ज़रूर यहाँ पे फ्लड्स तो बहुत ज़्यादा आते होंगे, तो फ्लड्स के बहुत ज़्यादा इनको डर रहा करते थे। सो इस तरह से वो लोग AGRICULTURE को एक महत्व तो देते थे और बहुत ज़्यादा केयर भी लेते थे। तो ये सफिशिएंट फूड ग्रेन्स जो है उतने प्रोड्यूस करते थे जितने हो सकते हैं, यानी वो खुद के सिर्फ खुद के कंजम्पशन के लिए नहीं तो टाउन के बाकी लोगों के लिए भी यहाँ यूज़ करते थे। यानी अगर देखेंगे तो इसको शायद मार्केट में वो बेचते भी होंगे। तो इस तरह से फूड ग्रेन्स जो है वो खुद के ही यूज़ के लिए इंसान नहीं तो बाकी लोगों के भी इस्तेमाल के लिए वो यूज़ करते हैं, ऐसा पता चलता है हमें।
अब हम देखते हैं कि कौन-कौन से प्रोडक्ट्स ये लोग बनाते थे। सो, यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो जैसे हम पहले देख चुके हैं, एक बेसिक इन्फॉर्मेशन हमने ले ली AGRICULTURE के बारे में। अब देखते हैं कि क्या-क्या चीज़ें यहाँ प्रोड्यूस करते था इंसान उस टाइम पे, हड़प्पा के जो लोग थे वो। सो, यहाँ प्रोड्यूस किया जाता था वीट, बार्ले, ज़्यादातर बनावली में हमको बार्ले के बार्ले जो है इसका एविडेंसेस मिले हैं, रागी, पीज, सिसेमम, मस्टर्ड, राइस जो है ये लोथल में ज़्यादा प्रोड्यूस किया जाता है। लोथल जो है ये एक तरह से पोर्ट भी माना जाता है, है ना। तो यहाँ यहाँ एक बंदरगाह है जहाँ से शिप्स आना जाना करती थी, तो ये राइस भी वहाँ पे पाया गया है। कॉटन जो है वो सिंदौन लोग जो है वो कॉटन को सिंदौन कहते हैं। उससे ये पता चलता है कि कॉटन बनाने वाले जो लोग थे वो ये सिंदौन वर्ड आया है सिंध से, तो वो इंडस रिवर के ही आजू बाजू से, जैसे सिंधु नदी या फिर सिंधु, तो यहाँ पे ये कहा जाता है। तो कॉटन जो है ये सबसे पहली बार जिन्होंने बनाया था वो इंडस के ही लोग थे, ऐसा माना जाता है। तो Indus people were the first to produce cotton, yes this is the fact, और आपको ये याद रखना है। तो पहले फर्स्ट जो है अर्लीएस्ट वो लोग थे इंडस के लोग जो कॉटन बनाना शुरू करते। तो ये बहुत ही एक इंपॉर्टेंट और एक बहुत ही बढ़िया चीज़ है, वो कॉटन प्रोड्यूस करते थे डायरेक्टली। सो ये सिंदोन कहा गया है, तो उससे हमें और भी चीज़ें पता चलती है। उसके बाद अगर हम देखते हैं तो जो फूड ग्रेन्स है वो स्टोर किए जाते थे बड़े-बड़े ग्रेनरीज में। यहाँ पे ये प्रोडक्ट्स लेने के बाद मैं आपको ग्रेनरीज ऑलरेडी दिखा चुका हूँ पिछले लेक्चर में। सीरियल्स जो है उसके ऊपर टैक्स लगाया जाता था, सॉरी टैक्स नहीं लगाया जाता था, जो सीरियल्स थे उसको टैक्स करके इकट्ठा किया जाता था। सो किसान जो है वो अगर टैक्स भरना चाहते तो उन्हें सीरियल्स देना पड़ेगा सरकार को, इस तरह का एक नियम इस वक्त चलता था। तो सीरियल्स को एज ए टैक्स यहाँ पे दिया जाता था गवर्नमेंट को, तो यहाँ किसान देते थे और उसको क्या करते थे यहाँ के जो सरकारें थी वो कि इसको स्टोर करके रख देते थे ग्रेनरी में, और ऐसा माना गया है। तो उसके बाद जब इमरजेंसी आती है तो ये सीरियल्स ही लोगों को बांट दिया जाते थे। तो इस तरह से बहुत ही एक अच्छा एक बहुत लॉजिकली ये लोग चल रहे हैं, हमें ये दिख रहा है, बहुत ही ऑर्गेनाइज तरीके से ये अपनी ज़िंदगी जी रहे हैं, सब चीज़ें ऑर्गेनाइज्ड मैनर में कर रहे हैं। उसके बाद प्रोडक्ट्स देख लिया, अब देख लेते हैं DOMESTICATION OF ANIMAL। तो कौन कौन से एनिमल्स यहाँ पाए गए, तो ऑक्सन यहाँ पे पाया गया है, बफेलोज यहाँ पाई गई है, बफेलो का अवशेष पाए गए, गोट्स के अवशेष पाए गए, शिप्स हो गए, पिग हो गए, हम्बल्ट बुल हो गए। तो सबसे ज़्यादा जिसको मानते थे वो हम्बल्ट बुल था, बहुत फेवर्ड एनिमल है इनका। उसके साथ साथ डॉग्स ये पेट्स करके इस्तेमाल करते थे, ये भी चीज़ें पता चलती है। कैट भी उस वक्त हुआ करती थी। एसेस एंड कैमल जो है वो बीस्ट ऑफ बर्डन करके उनको यूज़ करते थे, यानी कुछ भी यहाँ से वहाँ अगर उनको सामान ले जाना है तो वो जो होते हैं डोंकी और जो कैमल होते हैं उनका इस्तेमाल यहाँ किया जाता होगा। हॉर्सेस तो थे या नहीं ये ज़्यादातर पता नहीं चलता है। mohenjodaro जो है वहाँ पे हॉर्सेस के कुछ अवशेष हमें देखने मिलते हैं। ओके, सो mohenjodaro में ऐसा कैसे पता चलता है, तो हमको एक कुछ टेराकोटा मिला है यहाँ पे। सो, यहाँ ऐसा पता चलता है कि कुछ होता होगा शायद, हमको हॉर्सेस के बहुत ज़्यादा एविडेंस नहीं मिले, बोन्स और ये सब नहीं मिला, बट हॉर्सेस का कुछ ऐसे चीज़ें मिली जो कि हॉर्सेस से जुड़ी लग रही है, और एक डाउटफुल टेराकोटा मिला है लोथल से जिसमें ये पता चलता है, यानी एक कोई मूर्ति मिली है, मूर्ति तरह की एक terracotta figurine मिला है जो हॉर्स का है शायद, ऐसा लगता है। सो हॉर्सेस शायद होते थे ऐसा भी माना जाता है, बट ये कंफर्म नहीं मिला है। बट हॉर्स के जो रिमेन्स है वो सुरकोतड़ा में हमें मिले।
बट सुरकोटड़ा में जो मिले वो भी डाउटफुल है, हम ये नहीं जान पा रहे एग्जैक्टली कि, कि वो हॉर्स के ही है या नहीं। सो ये थोड़ा सा एक डाउटफुल जानवर है हॉर्स। सो इस तरह से यहाँ पे चलता है। अगर एग्जाम में आता है तो ये इस तरह के क्वेश्चन नहीं आएंगे जो एकदम डाउटफुल चीज़ है, बट ये आ सकता है कि रेमिनेंट्स कहाँ मिले थे जो डाउटफुल थे, तो वो सुरकोटड़ा में मिले थे। इतनी चीज़ें आपको भी पता रही तो भी ठीक है। उसके साथ साथ हॉर्स के कुछ एविडेंस हमें mohenjodaro में भी मिले, कुछ चीज़ें जुड़ी हुई हॉर्स से लग रही है, और कुछ टेराकोटा मिले लोथल में, उससे भी पता चलता है कि शायद हॉर्स रहते होंगे, बट अभी हम ये कंफर्म नहीं है। उसके साथ साथ एलिफेंट्स यहाँ पे पाए गए हैं, पाए जाते थे ऐसा पता चलता है। राइनोसोरस जो है ये भी यहाँ पे थे। तो ये सब एनिमल्स यहाँ पर इसमें हुआ करते थे। कभी-कभी upsc या कोई भी एग्जाम ना वन लाइनर क्वेश्चन बना लेती है कि ये इनमें से कौन से एनिमल नहीं पाए जाते थे। सो नहीं पाए जाते थे मैं याद रखिएगा, हॉर्स यहाँ पे आपको नाम नहीं दी, हॉर्स जो है ये थोड़ा सा डाउटफुल केस है यहाँ पे। ओके, तो ये थोड़ी सी चीज़ें हैं जो आपको याद रखना है DOMESTICATION OF ANIMALS को लेके। अब हम Harappan Culture का थोड़ा सा TECHNOLOGY और CRAFT देख लेते हैं। तो अब देखते हैं हम इनकी TECHNOLOGY किस तरह से थी और ये क्राफ्ट्स क्या-क्या करते थे। तो ये चीज़ें देखने के पहले मैं आपको एक छोटा सा एक पिक्चर दिखाना चाहता हूँ, जस्ट इमेजिनरी पिक्चर है कि शायद किस तरह के लोग हुआ करते हैं, किस तरह का मार्केट हुआ करता होगा, इस तरह का शायद हुआ करता होगा, ऐसा पता चलता है। ये देखिए यहाँ पे क्राफ्ट्स है या काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे देखने आपको मिल रही है। इस तरह से मार्केट होता होगा, इस तरह से हड़प्पा के शहर होते होंगे। देखिए रास्ते भी स्ट्रेट स्ट्रेट दिख रहे हैं, बहुत अच्छी पिक्चर बनाई हुई है, इससे ये पता चलता है कि इस तरह का एक कल्चर रहता होगा। सो TECHNOLOGY और क्राफ्ट्स की अगर बात करें तो सबसे पहले आपको ये बता दूं कि ये bronze age से जुड़े हुए हैं। सबसे पहले ये जो Harappan Culture है bronze age का कल्चर माना जाता है। सबसे ज़्यादा जो पार्ट इसने कवर किया वो bronze age का ही किया। उसके पहले भी हुआ करता था, चालकोलिथिक में भी हुआ करता था, चालकोलिथिक के पहले भी हुआ करता, बट अगर हम देखते हैं तो bronze age में तो ये बहुत ज़्यादा पाया गया है, तो इसको bronze age कल्चर ही कहा जाता है वैसे देखा गया तो Harappan Culture को। जितने भी यहाँ पे इम्प्लीमेंट्स है ज़्यादातर वो स्टोन से बनाए गए हैं, ऐसा भी पता चलता है। स्टोन का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते थे, उसके साथ साथ ब्रॉन्ज का भी इस्तेमाल यहाँ पे किया जाता था। ब्रॉन्ज क्या होता है आपको पता है, इसके देखिए चालकोलिथिक में इंसान कॉपर का इस्तेमाल करता था, तो कॉपर में जब वो टिन मिला देता है तो एक अलॉय बन जाता है जिसको कहा जाता है ब्रॉन्ज। तो bronze is an alloy of copper. तो कॉपर की यहाँ पे एक अगर देखोगे तो ड्यूरेबिलिटी, यानी ये देखिए बहुत ज़्यादा मजबूत नहीं होता है कॉपर, कॉपर जल्दी टूट जाता है, तो ब्रिटल होता है। तो इसी कारण अकेला कॉपर यूज़ करोगे तो उतने मजबूत नहीं मिलेंगे, और टीन यूज़ करोगे तो उस पर रस्टिंग हो सकती है। तो इसी तरह कॉपर और टीन को मिक्स करोगे तो एक विदाउट रस्टिंग वाला और थोड़ा मजबूत भी हमको मजबूत मिल जाएगा, स्ट्रांग मिल जाएगा। तो यहाँ ब्रॉन्ज का इस्तेमाल ज़्यादातर करते थे स्टोन्स के साथ। स्टोन की तो चीज़ें बनाते ही थे और ब्रॉन्ज का भी इस्तेमाल किया जाता था। ओके, सो अगर हम देखेंगे तो ये यहाँ पे ये मैन्युफैक्चर किस तरह से किया जाता है ये इनको पता था, किस तरह से मिक्स किया जाता है, किस तरह से ब्रॉन्ज को यूज़ किया जाता है, ये सब पता था। तो ये ब्रॉन्ज जो थे इसको बनाते थे, स्मिथ जो थे इनके वो लोग इसका इसको बनाते थे। तो वो कैसे बनाते थे, तो वो टीन और कॉपर को मिक्स करके बनाते थे। ये सब कला, ये सब जो टेक्निक है ये जानते थे, ये TECHNOLOGY अच्छी खासी थी इनके पास। बट ये दोनों जो चीज़ें हैं अगर देखेंगे कॉपर या फिर जो टिन है, ये दोनों भी इजीली अवेलेबल नहीं थे हड़प्पन लोगों को। सो कॉपर इन ये लोगों को जहाँ जितना भी कॉपर मिलता था वो ज़्यादातर खेतरी माइंस है। खेतरी माइंस का है राजस्थान में और बलूचिस्तान में आ, कुछ माइंस है।
तो खेटरी माइंस जो है राजस्थान वहाँ से लाया जाता था ये कॉपर ज़्यादातर, और बलूचिस्तान से भी काफ़ी सारा लाया जाता था। अब जो टिन है वो यहाँ पे अवेलेबल नहीं था। सो टिन कहाँ से लाया जाएगा? तो टिन जो है ये अफगानिस्तान से लाया जाता था उस टाइम पे, ऐसा माना जाता है। अफगानिस्तान में बहुत सारे ये चीज़ें इंडिया में लाई जाती थी टिन। ओके, सो उसके साथ साथ अगर मैं बता दूं आपको कि दे प्रोड्यूस्ड images, ये लोग कुछ images बनाते थे, टूल्स बनाते थे, वेपन्स बनाते थे, एक्सेस बनाते थे, सॉज हो गए, नाइफ्स हो गए, स्पीयर्स हो गए, ये सब चीज़ें जितने भी इनके टूल्स है, जितने भी यहाँ वेपन्स है, ये पूरी चीज़ें बनाई जाती थी with the use of bronze. तो ब्रॉन्ज का इस्तेमाल करके ये सब चीज़ें बनाई जाती थी, जो कि काफ़ी इफेक्टिव होती होगी, ऐसा हमें पता चलता है। सो, यहाँ पे आप देख रहे हैं तो इस तरह के हड़प्पा के जो टूल्स है वो रहा करते होंगे, ऐसे हमें पता चलता है एक तरह से। सो, ये इनके टूल्स रहते होंगे, ये जो मैंने आपको बताया जो कि ब्रॉन्ज से बनाए जाते थे। सो, इस तरह से वो टूल्स भी बनाते थे, टेक्नोलॉजी में काफ़ी आगे थे। उसके साथ सो वोवन कॉटन जो है ये भी यहाँ पे इसके लिए भी कुछ टूल्स बनाते होंगे जिससे वो कॉटन को सीलने के लिए काफ़ी सारी चीज़ें बनाते थे। ऐसे mohenjodaro में हमको कुछ एविडेंस मिले। टेक्सटाइल इंप्रेशंस है, है ना, टेक्सटाइल का बहुत ज़्यादा यहाँ पे इस्तेमाल होता था, ये भी पता चलता है। तो टेक्सटाइल से रिलेटेड भी यहाँ चीज़ें मिली है, जैसे कि मैंने आपको इस तस्वीर में बताया कि एक टेक्सटाइल आपको दिख रहा है, तो यहाँ पे शायद इंसान तो काफ़ी अच्छे अच्छे इक्विपमेंट्स बना चुका था, तो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके स्पिंडल वर्ल्स उसने बनाया था जिससे वो स्पिनिंग करता था। स्पिनिंग के थ्रू जो कॉटन होता है उसका धागा बनाया जाएगा और उससे टेक्सटाइल बनाया जाता था, तो कपड़ा बनाया जाता था। इस तरह से चीज़ें यहाँ चलती थी। वीवर जो है, जो वो होते हैं वो क्लोथ्स है ऑफ वूल एंड कॉटन वो बनाया करते थे, वो सिया करते थे, तो ये सीते थे क्या क्या वूल के और कॉटन के क्लोथ्स, ऐसा पता चलता है, ऐसे हमको एविडेंसेस मिलते हैं इनके टेक्नोलॉजी और CRAFT से। उसके बाद यहाँ पे अगर देखा जाए तो यहाँ पे एक हमें क्लास देखने मिलती है जिसको मेसन कहा जाता है। तो मेसन का काम क्या था? सो देखिए इनका सबसे मेन जो एक CRAFT माना जाता है, देखिए हम यहाँ CRAFT देख रहे हैं, तो ये CRAFT ये भी है कि जो ब्रिक्स है उसको लगाना एक दूसरे के ऊपर, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट माना जाता है। जैसे यहाँ पे हम अपने ब्रिक्स लगा दिए, ब्रिक्स, सो ये दो ब्रिक्स को जोड़ना और वो ब्रिक्स के कुछ स्ट्रक्चर बनाते जाना, तो ये जितनी भी चीज़ें करेंगे ये एक तरह से मेसन करते थे। तो मेसन एक नया क्लास यहाँ पे दिखता है, क्योंकि वो जो CRAFT है ब्रिक्स के ऊपर जो किया जाता है, ये जो लगाया जाता है एक दूसरे को ब्रिक्स और उससे कुछ कुछ बनाया जाता है, ये चीज़ों के लिए एक मेसन होना ज़रूरी है। तो मेसन नाम के जो क्लास है यहाँ पे होते होंगे। सो ये क्लास ऑफ वर्कर्स यहाँ पे होते थे। उसके साथ साथ इंसान इस टाइम पे बोट मेकिंग भी करता था। हड़प्पा के लोग बोट मेकिंग भी करते थे, वो जो जहाँ शिप्स होते हैं या फिर जो बोट्स होते हैं उसको भी बनाते थे, वो seals भी बनाते थे। अलग अलग seals यहाँ पे पाए गए हैं जो कि इस तरह के थे। तो ये आगे हम इसको अलग से स्टडी करने वाले हैं seals को, तो आपको डरने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं कि seals क्या है, बट ये seals बनाए जाते थे इस तरह से। देख सकते हैं आप इस पे आर्ट एंड CRAFT क्या ज़बरदस्त किया हुआ है इंसान ने। सो ये सब चीज़ें थी। यहाँ पे टेराकोटा मैन्युफैक्चर भी करते हुए दिखते हैं।
सो टेराकोटा मैन्युफैक्चर जो है उसका मतलब ये है सबसे पहले कि जो क्ले है उससे कुछ कुछ बनाना, उससे कुछ स्ट्रक्चर्स बनाना या फिर कुछ उससे मूर्तियाँ बनाना। तो यहाँ पे मैं आपको एक दिखा देता हूँ टेराकोटा स्ट्रक्चर, तो आगे हम ये पढ़ने वाले, इसके बारे में इंफॉर्मेशन लेने वाले। तो ये एक टेराकोटा स्ट्रक्चर है जो मिट्टी से बनाया गया, क्ले से बनाया गया। तो ये भी इंसान उस वक्त करता था craft में। उसके साथ साथ उस वक्त गोल्ड स्मिथ हुआ करते थे, है ना, तो गोल्ड से रिलेटेड जो वर्क करते थे वो गोल्ड स्मिथ थे, वो भी उस वक्त हुआ करते थे। गोल्ड, सिल्वर और प्रीशियस स्टोन्स यहाँ पे पाए गए हैं। गोल्ड और सिल्वर जो है वो आ, ये अफगानिस्तान से इंसान इस वक्त लाया करता था, ऐसा माना जाता है। अफगानिस्तान में से यहाँ पे इंडिया में आता था या इंडस वैली में आता था। उसके साथ साथ अगर देखोगे तो जो प्रीशियस स्टोन है ये साउथ इंडिया से इनको हासिल हो जाते थे यहाँ के लोगों को। यहाँ के लोग बीड मेकिंग भी करते थे। तो बीड तो आपको पता है जिस तरह से मालाएं होती है वो बनाना, तो यहाँ पे यहाँ पे इंसान ये भी करता होगा शायद, ये भी हमें पता चलता है। इनके तो आपको गले में भी इस तरह की कुछ चीज़ें दिख रही है, मालाएं पहनी हुई। सो इंसान इस वक्त बीड मेकिंग भी करता था, ये भी हमको एविडेंस मिले हैं। बीड मेकिंग के साथ साथ आपको यहाँ ये बता दूं कि पॉटर, यहाँ पॉटर्स व्हील भी मिले। पॉटर्स व्हील यानी जो pottery होती है उसको व्हील पे रख के बनाया जाता है। आपको पता है व्हील घूमता है और वहाँ उसको शेप देते रहते हैं pottery को, और वो उस तरह से पॉट्स बनाए जाते हैं। तो पॉटर्स व्हील भी मिले हैं। और ये भी आपको बता दूं कि यहाँ की जो pottery है वो ग्लॉसी और शाइनिंग pottery यहाँ पे पाई गई है। इस तरह की pottery इस वक्त बनाए जाते थे, ग्लॉसी कलर्स का इस्तेमाल होता था और शाइनिंग रखते थे यहाँ के पॉटरीज को। सो, यहाँ पिक्चर देख सकते हैं pottery का, इस तरह से शाइनिंग और थोड़े ग्लॉसी हुआ करती थी इस वक्त की pottery. तो ये pottery, ये सब craft था जो इंसान यहाँ पे करता था, टेक्नोलॉजी और craft का इस्तेमाल। सो, ये सब चीज़ें भी आपने देखी, आपके एनसीईआरटी से ये सब चीज़ें बता रहा हूँ, सब कुछ मैं डिटेल में बता रहा हूँ, आपको बिल्कुल डरने की जरूरत नहीं इस टॉपिक से रिलेटेड। उसके बाद हम आते हैं Harappan Culture में TRADE। अब हम पढ़ने वाले TRADE इंसान किस तरह से करता होगा इस टाइम पे। तो अगर हम Harappan Culture के TRADE की अगर बात करें तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि यहाँ जो TRADE उसके लिए इंसान कुछ स्क्रिप्ट यूज करता था। स्क्रिप्ट स्क्रिप्ट आपको पता है जो है ना, तो हम उसको कह सकते हैं कि एक कुछ कैरेक्टर्स जैसे ये स्क्रिप्ट है U N I F O R M, तो ऐसे जो स्क्रिप्ट है वैसे हड़प्पा की भी कोई स्क्रिप्ट हुआ करती थी और हर जगह एक जैसी स्क्रिप्ट हमें देखने मिलती है। तो हड़प्पन की स्क्रिप्ट कुछ इस तरह से होती थी, इस तरह से वो लिखा करते थे। ये चीज़ों में आप देख सकते हैं कि उन्होंने कुछ लिख के रखा है। सो इस तरह की वो स्क्रिप्ट यूज़ करते थे जो कि ट्रेडिंग में उनके काम आती थी, जिससे ये पता चलता था कि क्या क्या चीज़ कहाँ से आ रही, कहाँ जा रही है, ये सब चीज़ें। उसके साथ साथ इनके टाइम पे जो weights थे, ये रेगुलेटेड weights थे, है ना, तो वहाँ पे बराबर उन्होंने एक सिस्टम बनाया था कि ये वेट जो है ये इतना ही होगा, ये इतना हंड्रेड, ये ये टेन यूनिट, ये वन यूनिट, इस तरह से उन्होंने weights बनाए गए थे। weights और मेजर उनके बहुत रेगुलेटेड हुआ करते थे। उस हिसाब से ही चीज़ें जो है वो यहाँ से वहाँ की जाती थी। इस तरह से ये TRADE यानी व्यापार चलता था यहाँ पे। उनकी जो सिटीज़ है वहाँ पे अगर आप देखोगे तो बहुत ज़्यादा उनके ये जो सिटीज़ है वहाँ बहुत ज़्यादा अच्छा रॉ, बहुत ज़्यादा रॉ मटेरियल अवेलेबल नहीं रहता था। तो रॉ मटेरियल कोई भी चीज़ बनाने के लिए आप रॉ मटेरियल अगर लगता है तो आपको कहीं बाहर से उसको लाना पड़ेगा, कहीं बाहर से उसका व्यापार करना पड़ेगा, कहीं बाहर से ट्रेडिंग करनी पड़ेगी। तो ये सब चीज़ें यहाँ पता चलती है हमें।
सो, ये सब चीज़ें बाहर से लाई जाएगी तो इसका व्यापार किया जाता था। सो, उसके बाद ये जो व्यापार चलता था ये मेटल मनी में नहीं चलता था। उस वक्त हमें कोई भी मेटल मनी यहाँ पाए नहीं गए हैं। प्रोबेबली यहाँ पे बार्टर सिस्टम का इस्तेमाल करते होंगे। बार्टर सिस्टम मैंने आपको पता है एक चीज़ दो और दूसरी चीज़ उसके बदले लेके जाओ, इस तरह का सिस्टम यहाँ यूज़ होता होगा जिसको बार्टर सिस्टम कहा जाता है। उसके साथ साथ यहाँ नेविगेशन इनके पास, सो नेविगेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर आप समुंदर से जा रहे हो एक जगह से दूसरे जगह, अगर आप व्यापार कर रहे हो, फॉर एग्जांपल मैं इस जगह से इस जगह जा रहा हूँ तो मेरे पास नेविगेशन बराबर मुझे पता होना चाहिए कौन से डायरेक्शन में मैं किस तरह से ये जगह पे पहुँचूँगा। तो ये सब चीज़ों का इन्होंने नॉलेज था, ये सब चीज़ें ये लोग जानते थे कि क्या ये करना चाहिए। उसके साथ साथ वो विल्स जो है उसका इस्तेमाल करते थे, ये भी पता चल रहा है यहाँ पे हमें, वहाँ जो एविडेंस मिले उससे। उसके बाद ये भी बता दूँ कि कुछ काइंड ऑफ मॉडर्न इक्कास जो है इसका इस्तेमाल करते हैं। तो अब इक्का क्या होता है? इक्का यानी जो व्हील होता है उसको स्पोक्स नहीं होते, ये पूरा सॉलिड व्हील होता है, तो ये पूरा भरा हुआ होगा, इसमें कोई भी आ, क्या नहीं होगा, स्पोक्स नहीं होगा। तो आपको पता है कि आ, इस तरह के भी व्हील होते हैं, बट कुछ कुछ व्हील्स जो होते हैं उसमें स्पोक्स होते हैं, तो ये स्पोक्स वाले व्हील नहीं रहा करते थे इस टाइम पे। सो इस टाइम पे इक्का वाले व्हील हुआ करते थे, आपको ये पता चल चुका है कि स्पोक्ड व्हील नहीं थे, ये कहीं पाए नहीं गए हैं। उसके साथ साथ कमर्शियल लिंक थी इनकी। सो एक एरिया ऐसा है जिसके साथ इनकी कमर्शियल लिंक थी, यानी यहाँ पे हमेशा व्यापार चलते थे। जैसे राजस्थान का कोई एक एरिया हो गया, ईरान हो गया, अफगानिस्तान हो गया, राजस्थान, ईरान, अफगानिस्तान, इनके साथ तो हमेशा इनके अगर देखेंगे तो व्यापार चलता ही था। तो यहाँ कमर्शियल लिंक तो अच्छे से बनी हुई थी इनकी व्यापार को लेके। उसके बाद ये भी बता दूं कि जो ट्रेडिंग कॉलोनीज है नॉर्दर्न अफगानिस्तान, वो उन्होंने बना के रखी थी अफगानिस्तान में ऑलरेडी, क्योंकि अफगानिस्तान में वो आए दिन यहाँ व्यापार करते थे, तो उन्होंने खुद की एक ट्रेडिंग कॉलोनी बना रखी थी वहाँ, जहाँ इनके व्यापारी रहा करते थे अफगानिस्तान में। इस तरह से अफगानिस्तान के साथ तो पूरा लिंक बना हुआ ही था। उसके साथ साथ ट्रेडिंग इन्होंने सेंट्रल एशिया के साथ भी की हुई है, ये भी पता चलता है। सेंट्रल एशिया में जो जो देश आते हैं वहाँ पे, या जो जो सिविलाइजेशन आते हैं वहाँ उन्होंने ट्रेडिंग की है, व्यापार किए, ये भी पता चलता है एविडेंसेस से। उसके बाद अगर देखा गया तो टिग्रीस और यूफ्रेट्स करके है, ये दो एक रिवर्स है, ये दो रिवर्स है, ये रिवर्स जो जहाँ जहाँ बहती थी उनके साथ भी ये ट्रेडिंग करते थे, ये भी पता चलता है, क्योंकि इनके यहाँ के कुछ चीज़ें वहाँ भी पाई गई है जो टिग्रीस रिवर के और यूफ्रेट्स रिवर के आसपास के एरियाज है, सो उनके साथ भी इनके ट्रेडिंग चलते थे। तो सेंट्रल एशिया में अगर देखा जाए तो मेसोपोटामिया के साथ इनके ट्रेडिंग थे, ऐसा भी यहाँ पता चल रहा है, क्योंकि हड़प्पन जो seals थे ये काफ़ी सारे हड़प्पन seals हमें मेसोपोटामिया में भी पाए गए, तो शायद ये seals जो थे ये यहाँ से वहाँ पहुँच गए थे, तो इसी तरह व्यापार चलते होंगे। तो एक आइडेंटिटी करके ये सील लेके जाते होंगे कि हड़प्पा से लाई हुई चीज़ें है, तो एज अ पास वास ये जो चीज़ें होती है वो। उसके बाद मैं आपको ये बता दूं कि they carried long distance trade in lapis and lazuli, बहुत दूर दूर तक इसका ट्रेडिंग होता था लापिस लाजोली का। लापिस लाजोली जो होते हैं वो कुछ स्टोन होते हैं इस तरह के, वो दिखते हैं, देख लीजिए आप, बहुत प्रीशियस स्टोन्स होते हैं, तो इसका वो इस्तेमाल करते थे। ऐसा माना जाता है कि जो लापिस है, लापिस लाजुली, ये ज़्यादातर जो रूलिंग क्लास है उनके पास होते थे इस तरह के स्टोन्स, तो इसका तो ये बहुत दूर से इसको लाते थे। सो इसका बहुत ज़्यादा एक तरह से आप देखोगे तो शौकीन लोग थे इस चीज़ों का वो। तो ये बहुत बड़ी-बड़ी एक इसकी दूर-दूर से व्यापार करते थे। मेसोपोटामियम रिकॉर्ड में ये भी पता चलता है कि ये लोग शायद मेलुहा जो है नाम की जगह वहाँ पे भी ट्रेडिंग करते थे, ऐसा यहाँ पे मेसोपोटामियम जो रिकॉर्ड्स है उसमें ऐसा पता चला है ये Harappan Culture के लोगों के बारे में। Two two three five zero B C onwards जो होता है ये रिकॉर्ड्स है इतने पुराने, उसमें ये लिखा गया है मेसोपोटामियम रिकॉर्ड में। तो हमें ये भी पता चलता है कि जो मेलुहा है उसके साथ भी ये ट्रेडिंग करते थे, जो ये indus valley civilization के लोग थे वो। ओके, सो इतनी चीज़ें आपको ट्रेडिंग में पता रही तो भी काफ़ी है। तो ये सब चीज़ें मैं जितनी भी एनसीईआरटी में दी थी मैंने आपको सभी बता दी है इनके व्यापार को लेकर। सो अब हम देखते हैं इनके पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन। तो इनके पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन किस तरह से थे Harappan Culture के, ये हमें अभी स्टडी करना है। सो पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन जो थे इसमें सबसे पहले इसकी कोई क्लियर आइडिया नहीं है कि वो किस तरह से होते होंगे। कल्चरल होमोजेनिटी यहाँ पे देखने मिलती है, यानी अलग-अलग तरह का तरह का कल्चर यहाँ देखने नहीं मिलता है। होमोजेनिटी यानी एक जैसा ही कल्चर देखने मिलता है। इसका मतलब ये है कि सेंट्रल अथॉरिटी शायद रहती होगी, तो इसीलिए तो सभी जगह का कल्चर एक जैसा रखा है। Harappan Culture इतने सारे जगह फॉलो हो रहा है तो कोई ना कोई एक सेंट्रल अथॉरिटी होगी जिसके अंडर ये पूरे जितने भी जगह है ये सब काम करती होगी। तो ये एक और चीज़ हमें पता चलती है। तो रूल कौन करता होगा, तो प्रोबेबली ऐसा पता चलता है कि क्लास ऑफ मर्चेंट्स जो है, जो व्यापारी लोग हैं, वही यहाँ पे रूलर्स रहा करते होंगे, क्योंकि वही एक रिच यहाँ पे क्लास यहाँ पता चलता है और उसको बहुत ज़्यादा महत्व भी दिया गया है। सो ये सब चीज़ें पता चलती है कि ruled by class of merchants, ये भी हो सकता है। इनके पास वेपन्स बहुत खास नहीं थे, क्योंकि हमको एविडेंस में इतने अच्छे कोई वेपन्स इनसे यहाँ से कुछ एक्सकेवेट नहीं किए गए, तो हमें ये पता चलता है कि इनके वेपन्स जो थे ये बहुत खास नहीं थे। तो ये चीज़ें इनके पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बहुत ज़्यादा आइडिया हमें नहीं मिली है, बट हमें बहुत ज़्यादा आइडिया जो मिली है वो ज़रूर इनके रिलीजन के बारे में मिली है। तो religious practices जो है Harappan Culture की वो देख लेते हैं कौन सी थी। तो religious practices में हम सबसे पहले अगर बात करें तो बहुत सारी जो terracota figurines है वुमेन की वो मिली है। उससे ये पता चलता है कि शायद ये लोग देवियों की पूजा करते थे, ओके, वुमेन की पूजा करते थे, ये पता चलता है। जैसे कि मैं आपको ये दिखा देता हूँ, ये जो मैंने आपको टेराकोटा एक फिगराइन दिखाया था, ये ये वुमेन है, इनको मदर गॉडेस भी कहा जाता है, तो इनकी शायद यहाँ पे पूजा होती होगी, ऐसा पता चलता है। तो उसके बाद मैं आपको ये भी बता दूं कि एक ऐसी भी हमको एक मूर्ति मिली है जिसमें ये पता चलता है कि प्लांट जो है ये वुमेन के एम्ब्रायो से बाहर निकलता हुआ दिख रहा है, है ना। जैसे कि आप समझ लीजिए कि वो किसी प्लांट को ही जन्म दे रही है, उससे ये पता चल है ना। तो जैसे धरती जन्म देती है किसी प्लांट का, तो पॉसिबली वो जो इमेज है वो अर्थ की है, है ना। तो अर्थ को ये शायद भगवान मानते होंगे और उसी को इमेज में बनाया है इन्होंने, तो गॉडेस ऑफ अर्थ जो है उनका ये होगा, क्योंकि उनके अंदर से प्लांट निकलते हुए दिख रहा है। तो ये भी एक बहुत बड़ा एक हमने गेसिंग किया हुआ एक एविडेंस मिला है, उसके हिसाब से हमें ये पता चलता है। उसके साथ साथ origin and growth growth of plants जो ये भी किस तरह से गॉडेस ऑफ अर्थ के कारण हुआ, ये भी शायद ये दर्शाना चाह रहे हैं ये लोग। उसके साथ साथ हम ये भी देखते हैं कि अर्थ जो थी उसको ये फर्टिलिटी गॉडेस करके मानते थे। देखते हैं आप, अर्थ के अंदर से कोई प्लांट निकल रहा है, यानी फर्टिलिटी जो है वो अर्थ के अर्थ ही है हमें जो दे रही है सब कुछ, तो अर्थ को बहुत ज़्यादा मानते थे, धरती माँ को। उसके साथ साथ मेल डाइटी जो है इंडस वैली में उनका भी एक स्ट्रक्चर हमें मिला है और ये जो है ये एक सील पे मिले हैं, तो इनका सील भी मैं आपको दिखा देता हूँ। सो इस तरह का वो सील है। हालांकि ये जो सील जब हमें मिला था तो ये यहाँ से थोड़ा सा टूटा हुआ था, बट इसको इसको हमने किसी तरह से कुछ इमेजिनरी अपनी पावर्स यूज़ करके इसको थोड़ा सा कोशिश की है कि इसको हम कंप्लीट कर सके। तो यहाँ पे ये जो सील आप देख रहे हैं, ये जिनका सील है उनका नाम पशुपति है। आजू बाजू आपको एनिमल्स दिख रहे हैं, तो एनिमल्स का तो बहुत ज़्यादा महत्व था ही, तो इनको ये भगवान मानते थे एक तरह से। अगर यहाँ इस सील में आप देखते हो तो वहाँ पे हॉर्न हेड आपको देखने मिलेगा, तो ये भी मैं आपको दिखा दूंगा। तो हॉर्न हेड, हॉर्न हेड के साथ साथ वो योगिक पोस्चर में बैठे हुए दिख रहे हैं आपको। तो यहाँ पे देख लीजिए सील में फिर से यहाँ पे हॉर्न हेड है, यहाँ पे कुछ सिंग लगे हुए। उसके साथ साथ जो पोजीशन में वो बैठे हैं वो एक योगी की पोजीशन है, ये भी हमें पता चल रहा है। ये मेल डाइटी है, ये उनके भगवान है जो आ, मेल भगवान है। और यहाँ पे जो आपको दिख रहे हैं ये एक पैर के ऊपर दूसरा पैर रख के एक योगिक पोजीशन होती है उसमें बैठे हुए। इनके आजू बाजू आपको चार जानवर दिख रहे हैं, ये एक एलिफेंट है, ये टाइगर है, ये राइनो है और ये बुल है। ये चार एनिमल जितने हैं ये खतरनाक एनिमल है और इन सब शायद ये लोग इसे ये इन लोगों ने ऐसा इसीलिए बनाया हुआ है क्योंकि ये जो पशुपति है ये हमारी रक्षा कर रहे हैं ऐसे खतरनाक जानवरों से, ये शायद ये दर्शाना चाहते हैं। ये उनकी स्क्रिप्ट लिखी हुई है जो हड़प्पा के लोग लिखते थे। तो ये चार जानवर हैं और नीचे दो जानवर रखे गए, ये दो डियर है। तो डियर जो ये कोई खतरनाक जानवर नहीं है, तो ये इनके नीचे है और आजू बाजू अगर सराउंडेड देखे, सराउंडेड बाय फोर एनिमल्स, तो चार एनिमल्स के आपको नाम भी पता चल चुके हैं। और ये सील पे जो बने हैं ये मेल डाइटी है जिनको कहा जाता है पशुपति। पशुपति जो है ये अभी मैंने ये भी चीज़ें आपको बता दी कि योगी के इसमें है, उसके साथ साथ elephant deer rhino, elephant tiger rhino buffalo है, दो डियर है उनके फुट के पास, इनको पशुपति महादेव भी कहा जाता है। सो ये धीरे धीरे आज हमारे जो मॉडर्न डे में जो महादेव आज आए हुए हैं, यानी महादेव यहाँ से ही ओरिजिन हुआ है ऐसा समझ जाए, आज जो जिनको महादेव कहा जाता है। सो ये पशुपति महादेव नाम से जाने जाते थे। उसके साथ साथ काफ़ी सारे सिम्बॉल्स मिले फॉलस के और फीमेल सेक्स ऑर्गन्स के। सो फीमेल सेक्स ऑर्गन्स जो है ये एक नया बर्थ को बर्थ देता है, है ना। तो इससे ये पता चलता है कि शायद इसकी पूजा करते होंगे क्योंकि हड़प्पा के लोग, क्योंकि इसके भी काफ़ी स्ट्रक्चर्स हमें देखने मिले हैं तो स्टोन से बने हुए हड़प्पा में, तो इन सब की पूजा की जाती होगी। और वेदा में ये भी लिखा है कि जो नॉन आर्यंस थे वो फैलस वर्शिपर्स थे, तो जो आर्यन नहीं हुआ करते थे वो फॉलस जो है उसकी पूजा किया करते थे। तो फॉलस यानी हम ये कह सकते हैं कि मेल सेक्स ऑर्गन, तो मेल फीमेल के जो जो ये सेक्स ऑर्गन्स है ये दोनों एक होके ही एक नया बॉर्न, नया बर्थ आता है, तो इसीलिए इनकी पूजा की जाती थी, ऐसा यहाँ पे माना जाता है। सो ये चीज़ें थी इनकी religious practices में। अब यहाँ पे ये जानवरों की और ट्रीज की भी पूजा करते थे या नहीं, ये भी हमें कुछ एविडेंस मिले। तो सबसे पहले ये देखते हैं हम कि ट्रीज जो है इनकी यहाँ पूजा की गई है।
और जो पिक्चर है डाइटी का, यानी जो भी इनके भगवानों के जो पिक्चर्स हमें मिले हैं, जो हमें सील पे मिले हैं, उसमें ये भी दिख रहे हैं कि कुछ कुछ ब्रांचेस है पीपल के पेड़ के, जिसके कारण ये पता चलता है कि शायद ट्रीज को यहाँ पे बहुत ज़्यादा माना जाता था। उसके साथ साथ जो एनिमल्स है उनकी भी यहाँ पूजा की जाती थी। तो वन हॉर्न एनिमल यूनिकॉर्न जो है ये इनके वक्त का बहुत फेमस है। तो एक यूनिकॉर्न होता है जिसको एक सिंग होता है, तो ये घोड़े जैसा दिखता है। तो ये जितना भी है ये उनकी भी शायद पूजा करते होंगे, उनको भी बहुत ज़्यादा माना जाता है। राइनोसरस जो है उनकी भी पूजा होती होगी, हम बुल हो गए। उसके साथ साथ अगर हम देखते हैं तो एनिमल जो पशुपति के आजू बाजू है ये पूरे एनिमल्स है। अगर देखो हम बुल देखो, राइनो देखो, तो शायद ये पशुपति के साथ उनको भी बहुत ज़्यादा मानते थे, उन एनिमल्स की भी यहाँ पूजा करते होंगे। तो महादेव की इस वक्त तो पूजा करते ही थे, जो सील पे आपको देखने मिल रहा है। सो जो भगवान है वो टेम्पल्स में नहीं रखे गए, ये ऐसा इसीलिए पता चला है क्योंकि यहाँ पे हमको टेम्पल्स मिले ही नहीं है। सो शायद ऐसा भी माना जाता है कि ये लोग जिंदा देवियों की पूजा करते होंगे, जो मदर गॉडेस है वो जिंदा रहती होगी, उन्हीं की ये पूजा करते थे, ऐसा भी यहाँ पे माना जाता है। सो टेम्पल्स यहाँ पे कहीं भी हमको एविडेंस में मिले नहीं है। उसके साथ साथ एमुलेट्स जो हो गए, यानी जो गले में पहनते हैं तावीज़ की तरह, वो हमको बहुत ज़्यादा मिले। इससे ये समझता है कि यहाँ के लोग बहुत ज़्यादा रिलीजियस थे, तो ये सब चीज़ों का वो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल भी करते थे। ऐसी काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे पता चली है। जैसे कि एक और हमें प्रिस्ट जो है इनकी एक मूर्ति मिली है, ये भी टेराकोटा है, यानी इसी से बनाई गई है मिट्टी से। तो इसमें हमको ये दिखता है कि यहाँ पे इनके हाथ में देखिए एमुलेट बनाया गया। तो ये प्रिस्ट की एक और हमें आ, मिली है जो तस्वीर, जो फिगर है, शायद इस तरह से प्रिस्ट रहा करते होंगे उस टाइम पे। ये हमें इनके ड्रेसिंग और ये सब ये जो मूर्ति है इससे पता चलता है। उसके बाद हम इनके स्क्रिप्ट के बारे में थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं। तो स्क्रिप्ट जो है ये मैं आपको ये बता दूं कि Harappan Culture में जो स्क्रिप्ट्स है, यानी जो उनकी लिपि होती है, जो लिखा जाता है, वो किस तरह की होती थी। तो HARAPPAN SCRIPT अगर देखा गया तो invented, they invented the art of writing. तो लिखने का आर्ट तो वो यहाँ पे जान चुके थे। आप जैसे कि सील पे देख रहे हैं कि ये जो लिखा जा रहा है ये इनकी लिपि है, ये ये स्क्रिप्ट थी जिसमें ये लोग लिखते थे। ये ऐसा उनका एक राइटिंग हुआ करता था जिसमें लिखते थे, कैरेक्टर्स हुआ करता था ऐसा। सो आर्ट ऑफ राइटिंग तो ये लोग जानते थे, उनके स्क्रिप्ट्स पे मिला है, बट वो पूरी तरह अब तक डेसिफर्ड नहीं हो चुकी है, अब तक पूरी तरह कोई भी उसे पढ़ नहीं पाया है कि वो क्या लिखते हैं। सो हम जज नहीं कर पा रहे कि उनका क्या कंट्रीब्यूशन रहा है लिटरेचर में, क्योंकि हम पढ़ ही नहीं पाए हैं वो चीज़ें। जब हम पूरी तरह पढ़ लेंगे तब यहाँ पे पता चल जाएगा। लगभग चार हज़ार एग्जाम्पल्स मिले हड़प्पन राइटिंग के स्टोन सेल्स पे, तो मैंने आपको दिखाया। तो ऐसे चार हज़ार स्पेसिमेंट्स हमारे पास पड़े जो अब तक हमें पढ़ना बहुत बचा हुआ है। तो ये सब चीज़ें होती है। तो बहुत बड़े बड़े कोई इंस्क्रिप्शन वो लिखते नहीं थे, बहुत लंबा लंबा लिखते नहीं थे, शायद एक ही कैरेक्टर में बहुत सारी चीज़ें उनकी समा जाती होगी। तो ये देखिए छोटी छोटी चीज़ें लिखी है, बहुत ज़्यादा बड़ा बड़ा वो लिखते नहीं थे, लंबा लंबा कुछ यहाँ लिखा नहीं जाता था उनके स्क्रिप्ट में, ये भी पता चल जाता है यहाँ।
उसके बाद मैं आपको ये भी बता दूं कि ज़्यादातर सील पे ही मिले हैं और उसमें छोटे कम वर्ड्स है, ये भी मैंने आपको बता दिया। इनके जो स्क्रिप्ट्स है ये अल्फ़ाबेटिकल नहीं है, ये पिक्टोग्राफिक है। तो ये अल्फ़ाबेट्स नहीं है, जैसे यहाँ पे A B C D alphabets हम लिखते हैं वैसे वो अल्फ़ाबेट्स नहीं लिखते थे। तो ये लोग क्या लिखते थे, तो ये लोग पिक्चर्स बना के कुछ कुछ लिखते हैं। जैसे यहाँ देख रहे हैं आप फिश के शायद पिक्चर बनाए, ऐसे अलग अलग पिक्चर्स बना के कुछ कुछ लिखने की यहाँ कोशिश करते थे, इसलिए इसको पिक्टोग्राफिक कहा जाता है, पिक्चर से जो जुड़ी जुड़ी हुई है वो। सो ये रहा उनके स्क्रिप्ट के बारे में कुछ नॉलेज जो मैंने आपको बता दिया। अब हम देखते हैं उनके weights और MEASURES. जो weights और MEASURES है उनको बहुत ज़्यादा महत्व था, क्योंकि यहाँ पे व्यापार जो है ये बड़े पैमाने में किया जाता था Harappan Culture में, जो ट्रेडिंग है ये। सो ट्रेडिंग को लेके अगर देखा जाए तो weights और MEASURES की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, क्योंकि कोई भी चीज़ जब आप बेच रहे हो तो उसको गिनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि कितना मेजरमेंट है, कितना वेट है उसका। सो यहाँ पे ट्रेड के लिए यूज़ होता था। वेट जो थे मोस्टली सोलह हुआ करते थे और सोलह के ही मल्टीपल हुआ करते थे जो ये लोग यूज़ करते थे। यानी देखेंगे तो सोलह, sixty four, one sixty, three twenty, six forty जैसे हम करते हैं तो हम फाइव के इससे भी चलते हैं ज़्यादातर, तो thousand, five hundred, two fifty ऐसे चलते हैं ना। सो ये लोग ज़्यादातर सोलह के मल्टीपल से चलते थे, ऐसा माना जाता है। सोलह unit, sixty four unit. Modern times में सिक्सटीन आना जो है वो एक रुपया बन गया है। सो यही से हमें पता चलता है कि सोलह को हमने एक रुपया बना दिया, तो हमने सोलह को एक यूनिट बना दिया। फिर यहाँ पे अगर सिक्सटी फोर हम देखते हैं तो ये फोर हो गए। सो इस तरह से हमने ये आ, देखा है कि यही से शायद ये सब चीज़ें जुड़ी होगी, इसीलिए सोलह आने को एक रुपया बराबर हमने बनाया हुआ है। और यहाँ पे अगर देखा तो ये आर्ट ऑफ मेजरमेंट भी जानते थे यहाँ के लोग, यानी कैसे किस चीज़ों को मेजर किया जाता है ये भी आर्ट इन्हें पता था, तभी ये व्यापार परफेक्टली कर पाते थे। उसके बाद अगर देखें तो हमें जाना है इनके pottery के ऊपर। अब हम देखते हैं Harappan Culture में pottery जो थी वो किस तरह से हुआ करती थी। Pottery जो थी वो पॉटर्स व्हील पे बनाई जाती थी, जितने भी पॉट्स थे उसको यूजुअली डेकोरेट किया जाता था ट्रीज और सर्कल्स से। सो मैं आपको कुछ pottery बता चुका हूँ, और कभी-कभी हमको ये भी दिखता है कि images ऑफ मेन जो है ये भी कभी-कभी pottery के ऊपर दिखाई दे रहे हैं, बट ज़्यादातर इनकी जो डिज़ाइन थी वो ट्री या फिर सर्कल से ही बनाई जाती थी। तो ये सर्कल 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 इस तरह से। सो ये कुछ एग्जाम्पल्स है pottery के जो मैंने आपको दिखाया है। सो इस तरह की इनकी pottery हुआ करती थी, पॉटर व्हील्स पे जो बनाई जाती थी। उसके बाद मेन अगर बात करें तो seals की हम बात करते हैं। जो इनके पास इनके वक्त जो seals मिले, seals तो बहुत बड़ा महत्व रखते हैं और इनकी तो स्पेशलिटी अगर देखा जाए तो seals. अगर seals की बात की जाए तो आ, seals जो है ये बहुत बड़ा आर्टिस्टिक क्रिएशन हमें देखने मिलता है। अबाउट टू थाउजेंड, दो हज़ार के आसपास seals पाए गए हैं अगर हम हड़प्पा की बात करें तो। और ज़्यादातर इसमें छोटे-छोटे इंस्क्रिप्शन है, शॉर्ट इंस्क्रिप्शन है, जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ। किसी-किसी इस पे उन्होंने कुछ पिक्चर्स भी बनाए जैसे हॉर्न बुल और ये सब के। तो यहाँ पे जैसे कि मैंने आपको दिखाया है, ये देखिए हॉर्न बुल और ये अलग-अलग अलग-अलग यहाँ पे seals है जिसका इन्होंने इस्तेमाल किया है। और seals का इस्तेमाल ट्रेडिंग के लिए होता होगा। ट्रेडिंग के लिए यानी कोई चीज़ देके seals नहीं देते थे, तो सील देते थे कि भाई साहब हम हड़प्पा से आया हुआ ये सामान है, तो ये देखिए हड़प्पा, तो या फिर सील लगा दिया उस पर कि ये ओके है, ये चीज़ें अभी हमने पूरी कर ली है। मेनली तो बार्टर सिस्टम ही चलता था, बट सील जो है उसका इस्तेमाल यहाँ पे व्यापार के लिए होता होगा, कुछ पर्पजेस के लिए, कुछ पास करना है यहाँ से वहाँ कोई सामान, तो इसके लिए शायद ये सील्स का इस्तेमाल होता था, ऐसा माना गया है। सो ये जो सील्स थे ये 2000 है, उस पर छोटे छोटे इंस्क्रिप्शन है, पिक्चर्स बने हुए कई कई, ये भी चीज़ें मैं आपको बना चुका हूँ। उसके बाद देखते हैं IMAGES, ये लोग कौन कौन सी IMAGES बनाया करते थे Harappan Culture में। Harappan Culture में जो ज़्यादातर हमें IMAGES मिली है, यानी जो जो चीज़ें ये बनाते थे IMAGES, वो मेटल पे बनाते थे, है ना, तो मेटल पे बनाई जाती थी, ये पता चलता है। तो वुमेन डांसर जो है ये बेस्ट एग्जाम्पल है इसका। तो वुमेन डांसर जो है इनका मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे सो ये एक वुमेन डांसर है जिनको, जिनका हमें यहाँ पे एक, एक स्टैचू मिला है। सो ये छोटा सा स्टैचू है, बहुत बड़ा स्टैचू नहीं है। सो ये बहुत फेमस है। पर इसमें आपको ये बता दूं कि उसका नेकलेस अगर छोड़ दिया तो वो पूरी तरह से नेकेड है, उन्होंने कोई भी कपड़े नहीं पहने हुए हैं, ये यहाँ पे पता चलता है इस, ये जो मिला है हमें ये स्ट्रक्चर इसमें। सो यहाँ आप देख सकते हैं उन्होंने सिर्फ बैंगल पहने हुए हैं, चूड़ियाँ पहनी हुई हैं और यहाँ पे कुछ कुछ उन्होंने पहना हुआ है गले में और ये सब, बाकी वो नेकेड है, उन्होंने कोई भी कपड़ा नहीं पहना हुआ है। So except her necklace she is naked. उसके बाद हम आगे जो यहाँ पे एक चीज़ पढ़ते हैं वो ये है कि few pieces of Harappan stone sculpture discovered, है ना। तो ऐसा भी पता चलता है कि ये स्टोन की भी मूर्तियाँ बनाते थे, वो भी हमें मिला है। टेराकोटा फिगराइंस भी मिली है। टेराकोटा मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, मदर जो गॉडेस है उनकी टेराकोटा फिगराइन जो है ये यहाँ पे हमें पाई गई है। तो ये टेराकोटा है ना, मिट्टी की बनी हुई, क्ले की बनी हुई भी यहाँ पे कुछ मूर्तियाँ हमें मिली है, कुछ IMAGES मिले, कुछ फिगर्स मिले। सो ज़्यादातर जो है वो फायर्ड बेक्ड अर्थन क्ले से बनती है। सो जितनी भी है, यानी उसको पक्की जो मिट्टी होती है, यानी मिट्टी से बनाया जाता है और उसको बेक किया जाता है ताकि वो पक्की हो जाए, जल्दी टूटे ना। सो ये चीज़ें होती है, इसको टेराकोटा कहते हैं, जो इस तरह से बनाया जाता है, क्ले को फायर बेक्ड क्ले से बनाया जाता है। टॉयज़ भी यहाँ पे पाए गए हैं, टॉयज़ या फिर वर्शिप करने के लिए भी काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे इस्तेमाल होती है। खिलौने भी पाए गए हैं जो मिट्टी के बने हुए हैं, और ये खिलौने में आता है बर्ड्स हो गए, डॉग्स हो गए, शीप्स हो गए, कैटल हो गए, मंकीज हो गए, मेन वुमेन के भी खिलौने यहाँ पाए गए हैं जो कि फिर से मिट्टी से बनाए गए। तो Harappan Culture जो है तो ये थोड़ा सा पुअर माना जाता है, artistic work made of stone से, स्टोन से जो चीज़ें बनती थी उसके लिए थोड़ा पुअर माना जाता है। बाकी चीज़ें तो ये काफ़ी अच्छे से बनाते थे, क्ले और ये सबसे ये हमने यहाँ पे देखा ही है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि क्ले से कितनी ज़बरदस्त चीज़ें ये बनाते थे। सो ऐसी भी चीज़ें, या फिर मेटल से वो कितना अच्छा यहाँ पे कुछ बनाते थे। सो ये सब चीज़ें यहाँ पे पाई गई। सो इनके जो टॉयज़ थे वो इस तरह से हुआ करते थे, आप देख सकते हैं। तो बच्चे इनको खिलौने की तरह खेलते थे, ये सब मिट्टी से बनाए जाते थे। तो यहाँ पे खिलौने भी हमें कुछ मिले हैं जब हमने एक्सकेवेशन किया। सो इस तरह से अभी हमने images के साथ अपना जो पोर्शन था वो काफ़ी ज़्यादा कंप्लीट कर लिया है। तो अब हम देख लेते हैं, हमने पहले जो लेक्चर था उसमें जोग्राफिकल एक्सटेंट, टाउन प्लानिंग और स्ट्रक्चर पढ़ लिया था। अब हमने यहाँ पे स्टडी कर लिया है AGRICULTURE, domestication of animal, technology and craft, trade, political organisation, religious practices, Harappan script, weights and measures, pottery, seals, images, terracotta figurines, ये सब इतना यहाँ तक का चैप्टर, यहाँ तक का हमने पूरी चीज़ें अभी कंप्लीट कर ली है। अब जो बचा है वो है ओरिजिन, मैच्योरिटी एंड एंड। ये जो है ये हम थर्ड पार्ट में कवर करने वाले हैं। सो ये थोड़ा सा बड़ा है, मैं बाकी वीडियोस जो आपके बहुत बड़े नहीं बनाने वाला एंशिएंट के, बट ये जो है हड़प्पा ये बहुत बड़ा है और बहुत इंपॉर्टेंट भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो उन्हें लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरे यूट्यूब चैनल को। फॉलो और लाइक कर सकते हैं मेरे पेजेस को फेसबुक पे ताकि आपको और भी अपडेट्स मिलते रहे। Shreyas Badiye, Shreyas Badiye इंटरप्रिटेशन, ये मेरे फेसबुक पेजेस है। मेरे बारे में और जानकारी चाहते हैं तो टेलीग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हैं, Shreyas Badiye the peace lover, ये मेरा टेलीग्राम का आईडी है। उसके साथ साथ shreyasbadiye at the rate Gmail dot com पर आप मुझे मेल भी कर सकते हैं। सो, मैं shreyas badiye आपसे अगले लेक्चर में मिलूंगा, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो।